आज हम बनाने जा रहे हैं टेस्टी एंड डिलीशियस धनिया एंड पुदीने की चटनी, जो कि आप सब लोगों को ज़रूर पसंद होगी। और ख़ासकर ये गर्मियों में तो और ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसको हम किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, चाहे वो पकौड़े हो, रोटी हो या फिर कोई भी स्नैक क्यों ना हो। आप सबको ही ज़रूर पसंद होगी। तो आज की रेसिपी बहुत अच्छी जाने वाली है, आप अभी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो धनिया की चटनी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है धनिया, जो मैं बाज़ार से लेके आई हूँ, आप देख सकते हैं। और अभी मैंने इसको बिल्कुल भी साफ़ नहीं किया है, ये राइट now position है इसकी, सीधे बाज़ार से लाए हुए। अब आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे पुदीना भी लिया है, ये मैंने आधा किलो पुदीना लिया है अपने पुदीने की चटनी के लिए, और मैंने आधा किलो ही धनिया लिया था। आप अगर मेरे जैसे बना रहे हैं तो सेम अमाउंट ले सकते हैं। अब आप देखिए, मैंने जो धनिया के नीचे की जड़ थी उनको काट दिया है अच्छी तरीके से। आप देख सकते हैं, मैं आपको करके दिखाऊंगी मैंने कैसे करा है। मैंने किसी भी नाइफ़ की मदद से इसे नीचे से काट दिया है और इसको बाहर निकाल देना और इसको यूज़ करना है ऊपर ऊपर के पार्ट को। अभी हम इसे साफ़ करेंगे अच्छी तरीके से, साफ़ नहीं है बिल्कुल भी, आप देख सकते हैं। अब आप देखिए, मैंने इसको अच्छी तरीके से वॉश कर लिया है और ये अब काफ़ी ज़्यादा साफ़ भी हो चुका है। मैंने इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से साफ़ भी कर लिया है, आप देख सकते हैं। ऐसे ही आपको भी बिल्कुल नीट एंड क्लीन करना चाहिए, क्योंकि खाना खाने से पहले और खाना बनाने से पहले सफाई बहुत ज़रूरी होती है। अब आप देख सकते हैं, मैंने पुदीने के पत्तों को भी अलग कर लिया है पुदीने की डंडी से, और इनको भी मैंने अच्छी तरीके से वॉश कर लिया। आपको भी ऐसे ही कर लेना है। डायरेक्ट पुदीने की चटनी हम अपने लंबी लंबी स्टिक्स के साथ नहीं बनाएंगे, उनके पत्ते निकाल लिए मैंने, आप देख सकते हैं अच्छी तरीके से। आपको भी ऐसा ही करना। और मैं सबसे पहले बनाने जा रही हूँ पुदीने की चटनी, जिसके लिए मैंने यहाँ पे तीन टमाटर और पाँच मिर्ची ली हैं। आप मिर्ची अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, आपको कितना तीखा पसंद है और कितना नहीं। आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा मोटा मोटा काट रख के रख लिया है, आपको भी ऐसे ही कर लेना है। और आप देख सकते हैं मैंने मिर्ची की स्ट्रेंथ थोड़ी ज़्यादा ली क्योंकि मेरे पुदीने के पत्ते थोड़े ज़्यादा थे, आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। अब यहाँ पर मैंने ये कटा हुआ अपने मिक्सी के जार में डाल देती हूँ अपना जो कटा हुआ सामान था। और देखिए अब इसमें मैं आधा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ, आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कीजिएगा। एक चुटकी हींग ऐड कर रही हूँ अब मैं इसमें। अब इसके बाद हम इसका मेन इंग्रेडिएंट यानी कि हम इसमें पुदीना ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा, मतलब सारा अच्छी तरीके से। मैंने इसको एक और बार अच्छी तरीके से वॉश कर लिया, आप देख सकते हैं इसके पत्ते भी गीले हैं। अब हमें इसे अच्छे तरीके से चला लेना है और आप देख सकते हैं कितनी टेस्टी चटनी बन के निकली है हमारी। और इसकी कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छी होने वाली है। आपको ये चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा, तो आप गर्मियों में इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि पुदीने की चटनी और गर्मी में इतना फ़ायदा करती है और टेस्टी भी उतनी ही होती है और ये आपको बहुत ठंडक पहुँचाती है। तो आप एक बार पुदीने की चटनी ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
अब देखिए पुदीने की चटनी हो चुकी है रेडी। अब चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट चटनी की तरफ, यानी कि धनिया की चटनी की तरफ। इसके लिए हमने यहाँ पर लिए हैं वही तीन टमाटर, तीन टमाटर लिए हैं। इसके लिए भी हमने सेम क्वांटिटी की मिर्च ली है जो मैंने तोड़ दिया बीच में से। दोनों के लिए मैंने सेम सेम क्वांटिटी ली क्योंकि धनिया भी मेरा आधा किलो था और पुदीना भी। अब इसको भी हम जार में डाल देते हैं और सबसे पहले हम इसमें नमक ऐड करेंगे। जितना आप खाते हैं उस टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक ऐड कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक ऐड कर रही हूँ इसमें। आप कम लगे तो आप बाद में डाल सकते हैं। मैंने एक चुटकी हींग भी ऐड करी है इसमें। अब मैं यहाँ पे इसमें अपना धनिया ऐड कर देती हूँ, जितना धनिया पत्ते थे हमारे। देखिए अब अच्छे तरीके से मैं इसे बंद कर देती हूँ और अब हम अपने जार में इसको पीस लेते हैं। और ये हो चुकी है हमारी धनिया की चटनी भी एकदम रेडी। और ये दोनों चटनी आज एकदम टेस्टी बनने वाली है जो आपको बहुत अच्छी लगेंगी। अगर आपका रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसी और रेसिपी के साथ मैं आपके साथ जुड़ती रहूँगी और आप मेरी प्रीवियस वीडियोस भी मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। जब तक के लिए नमस्कार।